Hello beauties, welcome and welcome back my channel beauty with Manisha और मैं हूं Manisha. मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक makeup challenge जो कि है one dip makeup challenge. ये मैंने देखा था निकी ट्यूटोरियल्स का, तो उन्हें से ही इंस्पायर्ड होकर ये मैंने makeup challenge आपके साथ शेयर करूंगी। तो बेसिकली ये one dip makeup challenge है क्या, आपको फुल फेस करना है सिर्फ one dip में। मतलब आपको दिखाती हूँ मैं, अगर मैंने कॉम्पैक्ट लिया है, कॉम्पैक्ट मुझे लगाना है, बट मैं जस्ट ब्रश लेके एक ही बार में घुमाऊंगी। जितना भी प्रोडक्ट ब्रश पे आएगा सिर्फ उतना ही प्रोडक्ट मैं अपने फुल फेस पे अप्लाई करूंगी। यह है one dip makeup challenge. Then यहाँ पे मैंने फाउंडेशन लिया, one pump में जितना भी फाउंडेशन बाहर आता है सिर्फ मैं उसी का ही यूज़ करूंगी, एक्स्ट्रा नहीं लूंगी। ऑन कैमरा जो भी होगा, नो चीटिंग नो कुछ भी, जितना भी प्रोडक्ट आएगा उसी से ही मैं पूरा फेस अपना कंसील करूंगी या फाउंडेशन करूंगी। एंड आई शेडो के लिए मैं जस्ट ब्रश लूंगी, ब्रश से आई शेडो पिक करूंगी। दोनों आइज मुझे एक ही ब्रश में कंप्लीट करना है, मतलब एक ही शेडो से कंप्लीट करना है। ब्रश में, one dip में, one quiz में आप कितना makeup कर सकते हो। अगर ये makeup challenge आपको इंटरेस्टिंग लगता है तो प्लीज कंटिन्यू वॉचिंग। एंड हाँ गाइज, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के बटन को प्रेस करके साइड में एक बेल आइकन होगा उसे भी हिट कर लेना, ताकि जो भी मैं makeup वीडियोस इस तरह के challenge, हॉल एंड रिव्यूज आपके साथ शेयर करूंगी तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल पर मिल जाए। तो without wasting time let's get started. यहाँ पे मैंने स्किन को मॉइस्चराइजर कर लिया है, तो सीधा बढ़ते हैं हम प्राइमर की तरफ। प्राइमर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ स्टे क्वालिटी का प्राइमर, ये सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है, ऑयली स्किन वाले के लिए बहुत ही अच्छा प्राइमर है ये। तो सिर्फ one quiz करूँगी, I hope ज़्यादा निकले। तो वन टू थ्री, मैं अगेन प्रेस नहीं कर रही हूँ, बस इतना सा प्रोडक्ट निकला है, इतना सारा, तो यही सिर्फ मैं यूज़ करूँगी। काफ़ी ज़्यादा प्राइमर निकला है तो अच्छी तरह से मैं इसको अपने पोर्स को मिनिमाइज कर दूंगी। Then यहाँ पे आप देख सकते हो मुझे बहुत सारे पिंपल्स के मार्क्स हैं, इस साइड पे थोड़े से कम है बट इस साइड पे बहुत ही ज़्यादा है। तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ ये एन वाई बे का कंसीलर। अब ये स्टिक फॉर्म में है तो मैं सिर्फ अपनी वन फिंगर इस पे घुमाऊंगी, जितना भी प्रोडक्ट मेरे फिंगर पे आ जाए वही मैं यूज़ करूँगी। तो I hope ज़्यादा आ जाए, आने वाला है। ओह, तो इतना प्रोडक्ट आया है, तो सिर्फ मैं इतना प्रोडक्ट यूज़ करूँगी, बस एक ही है, ओवर क्लीन है। तो जस्ट मैं ब्लेंड कर दूंगी हल्के हाथ से। तो फाउंडेशन के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ मेबलिन का Superstay twenty four hours full foundation. ये पंप फॉर्म में है तो जस्ट मैं one pump पंप प्रेस कर दूंगी, जितना भी प्रोडक्ट आ जाए मैं अपने फुल फेस पे लगा लूंगी। तो I hope जल्दी आ जाए, ज़्यादा आ जाए, जल्दी नहीं।
One two three. थोड़ा सा आप देख सकते हो रह गया है, तो मैं इतना भी ज़ाया नहीं करूँगी। तो कुछ इतनी क्वांटिटी आई है one pump की। ये प्रोडक्ट मैं फिंगर से अप्लाई करूँगी क्योंकि अगर डायरेक्ट स्पंज यहाँ पे मैंने कर दिया तो सारा प्रोडक्ट स्पंज ही सोक कर लेगा। तो कुछ इस तरीके से मैं इसको अप्लाई करूँगी डॉट डॉट फॉर्म में।
अभी स्टिल इतना रिमेनिंग है थोड़ा सा यहाँ पे, तो अभी मैं इसको ब्लेंड कर दूंगी, जहाँ ज़रूरत लगे वहाँ इसको मैं यूज़ कर दूंगी।
तो यहाँ पे मैं जस्ट ब्लेंड करूँगी फ्लैट टॉप ब्रश की मदद से। I hope ये फाउंडेशन मेरे पिंपल्स मास्क को कंसील कर देगा। आ, तो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। तो रिमेनिंग मैं फिर से लगा लूँगी, वेस्ट नहीं करना है बिल्कुल भी हमें। तो यहाँ पे हमारा फाउंडेशन अप्लाई हो चुका है। आप देख सकते हो कितनी अच्छे तरीके से इसने मेरे पिंपल्स मास्क को सिर्फ one dip में अच्छे तरीके से कंसील किया है और इतना तो प्रोडक्ट आया। एंड नेक्स्ट बढ़ते हैं हम कंसीलर की तरफ। कंसीलर के लिए मैं यूज कर रही हूँ यहाँ स्विस beauty का concealer in the shade zero six clear Moyen. अच्छे तरीके से मैं इसको घुमाऊंगी अंदर ही ताकि ज़्यादा प्रोडक्ट निकले, क्योंकि मुझे लिड आईलिड भी कंसील करनी है। तो काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्ट निकल के आया है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा यहाँ पे अप्लाई करूँगी, थोड़ा इस तरफ, थोड़ा यहाँ, थोड़ा यहाँ, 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 यहाँ। ये मैं ऐसे ही रख दूँगी क्योंकि मुझे आईलिड्स कंसील करना है।
ऐसे ही रखूंगी मैं, क्योंकि आपको लगेगा मैंने चीटिंग किया फिर से इसमें डाला है, तो मैं इसे हाथ में रखूंगी और यहाँ पे मैं ब्लेंड कर दूंगी अपना कंसीलर।
आईलिड्स को कंसील करने के लिए यहाँ पे अप्लाई करूँगी। कंसीलर भी मेरा बहुत ज़्यादा निकला था तो thank God ज़्यादा निकला।
यहाँ पे हमारा कंसीलिंग भी अच्छे तरीके से हो भी चुका है, अभी भी इसमें थोड़ा सा बाकी है, फिर भी मैं इसको अंदर डाल रही हूँ। नेक्स्ट यहाँ पे कंसीलर एंड फाउंडेशन को सेट करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये कॉम्पैक्ट पाउडर। कॉम्पैक्ट नहीं, ये लूज पाउडर है। यह है कलर एसेंस का H D definition loose powder. इसके साथ आपको ये ब्रश भी रिसीव होता है, बट कुछ काम का नहीं है, बहुत ही पोक करता है। तो यह तो ये beauty ब्लेंडर में मैं प्रेस कर दूँगी, जितना भी ये पाउडर ले लेगा, लूज पाउडर ले लेगा, उसको भी मैं यूज़ करने वाली हूँ। तो जस्ट मेक श्योर ज़्यादा आ जाए। उठाओ उठाओ, ओह, तो कुछ इस इतना प्रोडक्ट आया है, तो सिर्फ मैं इसको ही यूज़ कर दूँगी। तो इसको मैं अंडर आइज में अप्लाई कर दूँगी। अगर मैं ब्रश की मदद से पिक करती तो इतना ज़्यादा नहीं आता जितना beauty ब्लेंडर ने लिया है। अब हम करेंगे कॉन्टोर। कॉन्टोर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड का कॉन्टोर पैलेट। ज़्यादा प्रोडक्ट आए क्योंकि मुझे ये भी कॉन्टोर करना है, जॉलाइन भी कॉन्टोर करनी है, नोज कॉन्टोर करनी है, फोरहेड कॉन्टोर करना है। सो या I hope ज़्यादा आ जाए। तो यहाँ पे मैं ले लूँगी, इस तरफ से भी पूरा घुमाऊंगी।
ब्रश को मैंने उठाया नहीं है बिल्कुल भी, ये चीटिंग है बट मैंने ब्रश को नहीं उठाया ना,
तो इतना सा ही प्रोडक्ट आया है। ड नो डस्ट नहीं करती, बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट निकल जाएगा। डस्टिंग नहीं करूँगी क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट निकल जाएगा। थोड़ा सा यहाँ पे प्लेस
कर दूंगी। I hope हाँ दिख रहा है। Then थोड़ा सा यहाँ प्लेस कर दूंगी, थोड़ा सा यहाँ
और है, हल्के हाथ से करूँगी क्योंकि अगर मैं फास्ट हाथ से करने गई तो सारा प्रोडक्ट उड़ जाएगा। Then हल्का सा पिंच करूँगी एंड नोज कॉन्टूर।
करूंगी। है है प्रोडक्ट है।
अभी इसको मैं अच्छे तरीके से ब्लेंड कर दूँगी। तो नेक्स्ट यहाँ पे मैं करूँगी ब्लश। उसके लिए मैं यूज़ करूँगी एस एफ आर का प्योर कलर ब्लशर। ये बहुत ही पिगमेंटेड ब्लश है, इसलिए मैंने ये इसको चूज़ किया है। तो जस्ट एंड बस, बहुत ही ज़्यादा है तो मैं टच टॉप हल्के से कर दूँगी। Just one two three and one two three like that. आप देख सकते हैं कितना पिगमेंटेड है ये।
ब्लश भी हमारा लग चुका है, तो हाइलाइटर मैं बाद में लगाऊंगी। बढ़ते हैं अपने आई makeup की तरफ, जिसके लिए मैं यूज़ करूँ ये प्रिटी ऑल सेट का you can be का पैलेट। इसके जो कलर्स है वो बहुत ही पिगमेंटेड है, इसलिए मैंने इस पैलेट को यूज़ किया क्योंकि एक ही बार आपको जस्ट लेना है। तो या आप देख सकते हैं कितने कलर्स कितने खूबसूरत है, तो इसको मैं यूज़ करूँगी। I hope eye makeup भी अच्छा हो जाए क्योंकि बेस makeup बहुत ही अच्छा हुआ है, मुझे पर्सनली बहुत ही अच्छा लगा है one dip में ओनली। सो या तो सबसे पहले मैं करूँगी this shade pick, यहाँ ये क्रीज लाइन में अपने डिफ्यूज़ का क्रीज लाइन में डालने के लिए। तो मैं जस्ट ये ब्रश से इसको पिक करने वाली हूँ। दोनों आइज़ को एक ही ब्रश से करना है तो ज़्यादा प्रोडक्ट मैं यूज़ करूँगी। बस इतना सा प्रोडक्ट आ गया है ब्रश में, तो मैं जस्ट इसी को ही दोनों आइज़ में प्लेस करने वाली हूँ। थोड़ा सा यहाँ पे एंड थोड़ा सा यहाँ पे। आई ख़त्म नहीं नहीं है, थोड़ा सा।
तो इसी को ही हम ब्लेंड करने वाले हैं अच्छे तरीके से।
नेक्स्ट हम पिक करेंगे this shade transaction के लिए। ट्रांजैक्शन कितनी बार मैंने किया, ठीक है लास्ट। बोलने में बोलने के साथ पता नहीं चलता कितनी बार किया है। सो, हाँ पिगमेंटेड थोड़ा सा यहाँ पे एंड हम इसको अभी ब्लेंड कर देंगे। हल्का सा पॉइंटेड ब्रश लूँगी एंड इस पर कुछ भी नहीं है, आप देख सकते हो, नथिंग एल्स, जस्ट इसका कलर इसमें लग चुका है। शेड पिक करूँगी, जस्ट मैं पॉइंट पे लेने वाली हूँ, that's it, just इतना सा। एंड आउटर we पे अप्लाई करूँगी सिर्फ, थोड़ा सा यहाँ पे, ओके, एंड थोड़ा सा यहाँ पे। Then यहाँ पे मैं पिक करूँगी this shimmery shade. I hope आपको ये शेड करेगा this shade. तो सिर्फ मैं वन बार इसको मैं ले लूँगी एंड दोनों इस पे लगा लूँगी। कितना आता है, ओके इतना आया है यहाँ पे वो, एंड थोड़ा सा यहाँ पे।
Then यहाँ पे मैं पिक करूँगी this shimmery shade champagne, थोड़ा सा आ उठाया मैंने, शिट। अब इतना सा मैं कहाँ पे लगाऊंगी, तो इनर कॉर्नर में इसको मैं अप्लाई करूँगी। ओह शिट, मैंने लोअर लैश लाइन तो की नहीं। किसी दूसरे शेड से हम अपनी लोअर लैश लाइन फ्लिक कर देंगे। तो लैश लाइन के लिए मैं यूज़ करूँगी this corner वाला। Okay okay okay, just enough. Oh yeah, similar है थोड़ा सा कलर एक दूसरे से। तो बारी है लाइनर की, उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये एन वाई बे का लाइनर। एक ही बार जो आएगा वो ले लूँगी अच्छे से मैं इसको। तो इतना सा आया है, अगर बचा तो मैं विंग लाइनर ड्रॉ करूँगी, नहीं बचाएंगे तो ऐसे ही सिंपल लाइनर मैं रखूँगी। यहाँ पे मैं काजल अप्लाई करूँगी। काजल यहाँ पे मैं सिर्फ वन स्ट्रोक अप्लाई करूँगी, अगेन एंड अगेन नहीं करूँगी। सिर्फ कुछ भी नहीं लगा, एकदम हल्का सा लगा है। ओके, इस आइज़ में लगा है ज़्यादा थोड़ा, इस आइज़ में थोड़ा। मस्कारा के लिए I use the Maybelline का New York hyper curl mascara. तो अच्छे तरीके से हम इसको घुमा लेंगे अंदर ही, क्योंकि ये निकल कर ही आता है। अगर आपको मस्कारा का पता होगा, अंदर एक वॉन्ड होता है जो एक्स्ट्रा प्रोडक्ट निकाल देता है। ठीक है, थोड़ा बहुत आया है।
तो मस्कारा हो चुका है। रिमेनिंग प्रोडक्ट मैं ऐसे ही रखूँगी, अब मैं आपको बताऊँगी किस काम के लिए आएगा ये मस्कारा। तो ऐसे ही रखूँगी मैं इसको हाथ में ही, क्योंकि अब हम करेंगे अपनी ब्राउज फिलिंग। उसके लिए मैं सेम पैलेट यूज़ करूँगी। ब्राउज फिलिंग के लिए मैं यूज़ करूँगी this this dark brown shade and mascara हम मेरे हाथ में है अभी तक। तो I hope brows आप देख सकते हो कितने गंदे हैं मेरे ब्राउज, बिल्कुल भी शेप नहीं है मेरे ब्राउज को। तो अच्छे से मैं पिक कर दूँगी क्योंकि दोनों ब्राउज इतनी छोटू से ब्रश से आपको फिलिंग करनी है एंड प्रोडक्ट भी आपको छोटू सा ही आएगा। तो कुछ आया है। बारी इस बचे हुए मस्कारा की, जो कि मैं सेट करने के लिए यूज़ करूँगी as a brow tint. Highlighter की, जिसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये मेबेलिन का master chrome by Face Studio highlighter. I know ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा है, तो ज़्यादा मंगता है मुझको। ओके, बहुत सारा आ गया है product. Hollows of the cheeks. Then अभी इसको मैं को भी अप्लाई करने वाली हूँ। तो इतना बड़ा ब्रश तो मैं यूज़ नहीं करने वाली, इसके लिए मैं ये ब्रश लूँ ले लूँगी एंड इस तरीके से प्रोडक्ट्स को निकाल दूँगी जितना भी आएगा। लिपस्टिक के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ वाइल्ड की Catsuit lipstick in this shade give me mocha. तो जस्ट
कर दूंगी ताकि ज़्यादा प्रोडक्ट आ जाए।
एंड ज़्यादा वो सो या आप देख सकते हैं यहाँ पे ज़्यादा आ चुकी है। Thank God.
यहाँ पे फॉल्स आईलैशेस लग चुकी है एंड आप देख सकते हो कितना डिफरेंट आ जाता है फॉल्स आईलैशेस लगाने के बाद। अब यहाँ पे हम करते हैं makeup फिक्सर पंप एंड यहाँ पे मैं ऊपर से मारूंगी पंप, then इस बस ओनली one pump. गाइज हमारा one dip makeup challenge यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। आपने देखा जस्ट one pump से मैंने, मतलब one drop one piece one pump से मैंने ये makeup लुक क्रिएट किया है। I hope आपको ये पसंद आया होगा। अगर तो don't forget like share and subscribe to my channel. Subscribe button के पास एक बेल आइकन होगा, उसे भी हिट कर लेना ताकि जो भी मैं makeup वीडियोस या इस तरह के challenge आपके साथ शेयर करूंगी तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल पे मिल जाए। Till then bye.